Please subscribe to Steno Shorthand for more Hindi dictations. Ready? Start. चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने साल भर पहले जब पश्चिम एशिया का दौरा किया था, तब इस इलाके का पुराना जानकार होने के नाते उनके दौरे की अहमियत मेरे सामने थी। जिनपिंग की उस यात्रा के पड़ावों में रियाद और तेहरान के अलावा जो सबसे चौंकाने वाली जगह शामिल थी वह थी काहिरा में अरब लीग की बैठक। बराक ओबामा की सदारत में पश्चिम एशिया में अमेरिका के फीके पड़ते असर और क्षेत्रीय मामलों में रूस की बढ़ती भूमिका के बीच चीन के नेता तब यह संकेत देते हुए लगे कि बीजिंग में इस इलाके में अपना एक किरदार चाहता है। शी जिनपिंग ने उस बैठक में यह ऐलान करके वहां मौजूद तमाम नुमाइंदों को चौंका दिया था कि चीन एक खुदमुख्तार फ़लस्तीन देश की हिमायत करता है जिसकी राजधानी ईस्ट यरूशलेम हो। उनके शब्द थे, चीन पूरी मजबूती के साथ मध्य पूर्व की शांति प्रक्रिया और उन्नीस सौ सड़सठ के बॉर्डर के आधार पर एक संप्रभु फ़लस्तीन देश का समर्थन करता है। एक मुल्क के तौर पर अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी से जुड़ने की फ़लस्तीन की हसरतों को हम समझते हैं। जिनपिंग का वह भाषण अरसे से चली आ रही चीन की विदेश नीति के उलट था। चीन अब तक राजनीतिक मामलों में दखलंदाजी से परहेज बरतता रहा है। ऐसे में जिनपिंग के उस रुख ने हम लोग जैसे लोगों के बीच कयासबाजी के आधारित बहस की शुरुआत कर दी। क्या वाकई चीन संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्यों में अपनी हैसियत का फ़ायदा उठाने को तैयार है और क्या वह दुनिया की समस्याओं को सुलझाने में एक उपयोगी रोल निभाने को राजी है? तब यह सिर्फ कल्पना की बात थी कि सऊदी अरब व ईरान की सहमति से चीन पश्चिम एशिया में फ़लस्तीन और इजराइल के बीच समझौते कराने की नई मानीखेज पहल के तौर पर अपनी बढ़ती आर्थिक हैसियत का इस्तेमाल कर सकता है। आखिर चीन को इसकी चिंता करने की क्या पड़ी थी? वह तो अपने कारोबार के ज़रिए ही अपनी विदेश नीति को शक्ल देता रहा है। उस वक्त पश्चिम एशिया के कुछ विशेषज्ञों का मानना था कि चीन के अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक अखाड़े में उतरने के पीछे दरअसल उसकी आर्थिक मजबूरियाँ हैं। दलील यह दी गई कि चीन पश्चिम एशिया के तेल व गैस पर बड़े पैमाने पर निर्भर है। इनकी आबाद आपूर्ति के लिए इस क्षेत्र की स्थिरता ज़रूरी है। यह स्थिरता अब तक अमेरिका की निगरानी की वजह से कायम रही है और अब चूँकि वॉशिंगटन वहाँ पुलिस की भूमिका निभाने को इच्छुक नहीं है तो बीजिंग को शायद यह लगता है कि उसे अपने आर्थिक हितों के लिए अपनी राजनीतिक काहिली छोड़नी ही पड़ेगी। इस बात के और भी कई संकेत हैं कि चीन अब वैश्विक मंचों पर बड़ी ज़िम्मेदारी निभा रहा है। संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन में इसके सैनिकों की संख्या दोगुनी से ज़्यादा 2800 हो गई है और जिनपिंग ने वादा किया है कि वह इस संख्या को 8000 तक कर देंगे, यानी इसकी कुल संख्या का पांचवा हिस्सा। इस शांति मिशन में भारत के सैन्य योगदान को जानकर आप चौंक जाएँगे। भारत के न सिर्फ़ 60 सैन्य विशेषज्ञ इसका हिस्सा है, बल्कि 6750 सैनिक व 900 पुलिस वाले भी इस दल में शामिल है। बहरहाल, चीन के राष्ट्रपति ने यह भी वादा किया है कि UN peace and development trust fund के गठन में उनका देश एक अरब डॉलर की मदद करेगा। पिछले सप्ताह शी जिनपिंग जब स्विट्ज़रलैंड के डावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में शिरकत करने पहुँचे तो मुझे चीनी नेतृत्व की बढ़ती महत्वाकांक्षाओं का स्मरण हो आया। यह पहली बार था कि कोई चीनी राष्ट्रपति इस फोरम की बैठक में शामिल हुआ और वह वक्त भी उनके मुफीद था। इस बैठक में दुनिया भर के नुमाइंदे मौजूद थे और जो वैश्विक मामलों के प्रति अमेरिकियों की उदासीनता को लेकर चिंतित थे। ठीक काहिरा की तरह शी जिनपिंग ने इस मंच पर खुद को एक ऐसे शख्स के रूप में पेश किया जिसके पास पुख्ता योजना है। उन्होंने कहा कि पश्चिम के तीव्र राष्ट्रवादी अलगाववादी राजनीतिक आंदोलन के मुकाबले चीन ग्लोबलाइजेशन के लक्ष्यों की रक्षा करेगा। बीजिंग व्यापारिक व आर्थिक स्थिरता को कायम करने के प्रयासों का नेतृत्व करेगा और डोनाल्ड ट्रंप के अमेरिका के साथ कारोबारी जंग से बचने की अपनी तई हर मुमकिन कोशिश करेगा। मशहूर उपन्यासकार चार्ल्स डिकेंस के A Tale of Two Cities का उद्धरण देते हुए जिनपिंग ने मौजूदा वैश्विक हालत को अच्छे और बुरे रूप में सामने रखा। डावोस में एकत्रित दुनिया भर के पूंजीपतियों को उन्होंने यह भरोसा दिलाया कि वे चीन में अपना कारोबार कर सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि अनेक लोग उनके भाषण के बड़े विरोधाभासों को नज़रअंदाज करते दिखे। मसलन गूगल और फेसबुक के प्रतिनिधियों ने जिनपिंग के दावों को चीन का खुलापन तक बताया। डावोस में जिनपिंग का भाषण सुनने वालों में से ज़्यादातर अब तक अपने घर लौटकर रोज़मर्रा की गतिविधियों में जुटे होंगे। कई श्रोताओं को अपना आशावाद डावोस के ऊंचे मंच पर ही छोड़ देना पड़ा होगा और इसके लिए उन्हें व्हाइट हाउस में आए नए राष्ट्रपति की भाषा और तेवर ने भी विवश किया होगा, जो उन्होंने शपथ ग्रहण के दौरान दिखाए। डोनाल्ड ट्रंप ने साफ कर दिया कि उनका एजेंडा वैश्वीकरण विरोधी और पहले अमेरिका का है। बहरहाल डावोस यह एहसास दिला गया है कि बुरे वक्त में भी चीन अमेरिका का विकल्प नहीं हो सकता। इसका मतलब यह कतई नहीं कि बीजिंग के लिए यह बेहतर वक्त साबित नहीं होगा। ऐसे परिदृश्यों की इफ़ारत है, जिनमें वैश्विक गठजोड़ों से अमेरिका के पीछे हटने का सीधा फ़ायदा चीन को मिलेगा। जैसे ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप रची ही गई थी चीन की महत्वाकांक्षाओं को रोकने के लिए। अब इससे अमेरिका के पीछे हटने का सीधा लाभ चीन को मिलेगा। लेकिन शी जिनपिंग के भाषणों से आगे चीन ने अब तक किसी जटिल अंतर्राष्ट्रीय मसले को सुलझाने की इच्छा या क्षमता का प्रदर्शन नहीं किया है। काहिरा में दिए गए भाषण की ओर जो बात मुझे खींचती है, वह यह है कि तब से अब तक चीन का कारोबार इजराइल, मिस्र, सऊदी अरब और ईरान के साथ लगातार बढ़ा है, लेकिन बीजिंग इजराइल फिलिस्तीन विवाद को सुलझाने की दिशा में सुई भर भी आगे नहीं बढ़ा है। स्टॉप।